ज़ाड उपोछा करने को मजबूर सलमान की फिल्म की हीरोईन मांग रही हैं बॉलेवुड में काम बॉलेवुड में सितारे जितनी जल्दी चमकते हैं तो वो उतनी ही जल्दी गुम नाम भी होते हैं अब आप पूजा डगवाल को ही ले लीजिए सल्मान खान की हीरोईन बनकर परदे पर नजर आई पूजा डगवाल भी तेर दिनों ही तब खबरों में आई थी जब वो अस्पताल में जिन्दगी और मौत के बीच जूज रही थी बलिवुट से उस वक्त कई लोगों ने पूजा की मदद की थी सल्मान खान ने खुद पूजा की मदद के लिए साल भर उनका खर उठाया और उन्हें गोगा में रहने के लिए एक रेंटल हाउस में शिफ्ट कर दिया लेकिन गोगा में पूजा के बास कोई काम नहीं था और पैसे भी नहीं थे इसलिए गोठीक होने के बाद मुंबई आगी पूजा मुंबई के उपनागर अंदेरी वेस्ट वर्सोवा गाव में एक कमरे के मकान में पेइंग गेस्ट के तौर पर रह रही है पूजा इस कमरे में रहने के लिए 5,000 रुपे रेंट देती है पूजा जिस कमरे में रहती हैं, उसमें एक और किरायदार भी रहते हैं, अब पूजा ने कोई डिपोजिट नहीं दिया है, इसलिए वे घर की साफ सफाई और खाना बनाने जैसे सभी काम कर लेती हैं, इस समय पूजा एक एक पैसे के लिए मोहताज हैं, हाल ही में एक इंटर पूजा की मदद के लिए धीरे धीरे आगे आ रहे हैं, अनीस बजबी ने एक इंटर्व्यू में कह दिया है कि वो अपनी आने वाली फिल्म में पूजा के साथ काम करेंगे, उन्होंने खुद कहा है अगर कोई भी ऐसा रोज मिलता है तो वो जरूर पूजा को लेंगे, इ बूमन आगे कहते हैं कि फिल्म इंडिस्ट्री को ग्लैमर की दुनिया कहा जाता है, लेकिन यहां कई बार ऐसी कहानिया सुनने को मिलती हैं कि लोगों के पास अपना एलाज कराने तक के पैसे नहीं हैं, कई बार कई बड़े बड़े आक्टर्स के साथ भी ऐसा हुआ है, ऐ पूजा ने भी एक इंटर्व्यू में कहा था कि देखेए मैं लाचार बन कर लोगों से पैसे की मदद नहीं चाहती हूँ, मैं काम करने में सक्षम हूँ, इसलिए लोगों से अपील करती हूँ कि मुझे काम दें, जो भी काम हो, जैसा भी काम हो, मुझे काम करना है और फिर लोगों के साथ आज भी कायम है मुझे काम चाहिए इसी इंटर्व्यू के बाद से अब लोग पूजा की मदद के लिए आगे आ रहे हैं बतादे की पूजा ने सलमान के साथ वीर गती में काम किया था